पूर्ण के साथ मिलकर काम करना लाजमी जुस जम्शेद पूर सनती कॉन्फरेंस से नायब सदर जमूरिया वेंका एनायडू का खिताब तिलंगाना हकुमत की जानिब से दानिश वरान इमलाक आवार्ड्स का एलान आईटी चीफ सेकरेटरी जैश रंजन का इनकेशाफ शेहरी तरखी से मुतालिख चीफ निस्टर की जेरे सदारत इजलास जारी शेहरी तरखी प्रोग्राम 24 मार्स से 10 दिन तक जारी रखने का एलान और रियासत में बिजली की तलब में बड़े पैमाने पर इजाफा बरखी तलब को पुरा करने के अगदामाद जारी आदाव उर्दो बुलेटिन में आपका इस्तिखबाल है मैं हूं महम्मत अब्दलरहीम पेश है आपकी सबकी तफसील नाइब सदर जमूरिया विंकायन आइडू ने कहा के मुल्की तरखी उसी वक्त मुम्किन है जब हकुमत सनती शोबे काम करकर मिलकर काम करेंगे इन्होंने मुल्क के पहले सनती शहर जमशेदपूर की तक्मील के मौके पर पीर को टाटा स्टील के जिरेते मा मुनकिदा एक प्रोग्राम में हिस्सा लिया विंकायन आइडू ने कहा कि हुकुमत चाहे कितना ही खर्च करें माशी नमो मुमकिन नहीं है आज जरूरी है कि हम कुछी को एक लाब अप्रद और स्टाई व्यवसाय बनाने के रिए समन्वित प्रयास करें संरकार को अपना दायत को निवार ही है अब समय आगया की निजी क्शेट्र भी अपनी भूमिका का निरावन करें 먹어 descend the prime minister disagree with the chief minister disagree with your minister m.p. with your management, but discuss and decide that is the beauty of democracy he can't how change otherwise violence has no place in democracy तिलंगना हकूमत तवाम शेहरों और खजबों की नई सूरतगीरी के मकसद से शेहरी तरखी पर अमल दरामत करने की तैयारी कर रही है कुछ देर खबल चीफ निस्टर केच अंदर शेकर राओ की जेर सदारत परगती भवन में मुनखिदा एक इजलास में खजबों की पेशरफ्त का जाइजा लिया गया इस जाइजा इजलास में मुतादित वज़रा मुतादित अहुदेदार मेर और सदरनशीन ने शिर्कत की ये प्रोग्राम जारिया माह की 24 तारिख से शुरू होगा और 10 दिन तक जारी रहेगा चीफ निस्टर केसी आर ने काविना के अजलास में शेहरी तरफिस से मुतालिख वज़रा को हिदाएद दी चुनाँचे अवामी ओदेदारों ने उन्हें मुकम्मिल रहनुमाई फराहम करेंगे हैदराबाद के प्रगती भवन में रियास्ती सेह के बल्दी कॉन्फिस मुनाखिद होगी वजीर रेलवे प्युजगोईल हिदराबाद के नवाही लाखे चरलापरली में सेटलाइट रेलवे स्टेशन के तामीर के लिए संगे बुनियाद रखेंगे सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन में ये तकरीब मुनाखिद होगी चरला परली इस्टेशन में दो सो पचास एकर पर मुहित जदीच सहुलिया से आरास्ता इस्टेशन तामीर करने का फैसला किया गया है। महकमे रैलवे ने मौझूदा पचीस एकर इस्टेशन को तरखी देने का मनसुबा बना है। पिशगोयल साउट सेंटर रैलवे के तहट आने वाले 427 रैलवे स्टेशने में मसाफरीन को मुफ्त वाई-फाई खिदमात पेश करेंगे। बाद स्टेशनों पर डबल लाइन को बिजली से मरबूत किया जाएगा। तिलंगाना हुकुमत ने मुलक में दानिश्वराना आवार्ड का एलान किया है। इसका नाम T.S.P.A. 2020 से मौसुम किया गया है। तिलंगाना के IP चैमपियन के लिए आवार्ड की तखरी मुनाखित की जा रही है। तिलंगाना हुकुमत के रियासती अधारे के इजास के एलान मकासित के ये प्रोग्राम अनजान दिया जा रहा है। ये एवार्ड कारूबार के नए मौाखे तलाश करने वालों की हौसला अवजाई के हिस्से के तौर पर पेश किया जा रहे है। इन एवार्ड को साथ जम्रों में पेश किया जाएगा। अवामी शोबे बड़े दर्मियानी छोटे कारूबारी अधारे स्टार्ट अप को ये एवार्ड पेश किये जाएंगे। जिसके लिए दस मार्च तक दर्खास्ते दी जा सकती है। रियास्ती हकूमत से आईटी के चीफ सेकरेटी चैश रंजन ने ये एक बात कही। बर्खी के हुदेधारों ने बताया कि रियास्त में बजली की तलब में मसस्सिल इजाफा हो रहा है। रियास्त के तारीक में सकल सबसे ज्यादा तलब रिकॉर्ड की गए। हकाम का कहना है कि बजली की बड़ती तलब के बावजुद बजली की फराहमी के तमाम तर इंतिजामात किये गए हैं। गुजिश्ता रोज 10 गंटे 15 मिनिट के लिए 12,137 मेगावाट बर्खी तलब की गई। साल 2019 में गुजिश्ता दिन 8,962 के मनिमला इस साल 3,155 मेगावाट का इजाफा हुआ है। गुजिश्ता साल 30 अगश्त तक रियास्त में सबसे ज्यादा मांग 11,808 मेगावाट थी। अब ये रिकॉर्ड भी तूट गया है। हिदराबाद में बायो ऐशिया का सतरवा एडिशन सेमिनार जारी है रियास्ति वजीर सेनत के टियार ने कई फार्मा कमपनियों के सी एोज और मुम्ताश शख्सियतों को इस सेमिनार में मद्दू किया है इस सेमिनार में 69 ममालिक के तालुख वाले 2000 से जायद मंदूबिन शिर्कत कर रहे है इस बायो ऐशिया में डॉक्टर कारलंगो बायो ऐशिया आवार्ड से नवाजा जाएगा मरकजी वजीर पियूज गोईल आज इस कौनफरेंस में शिर्कत करेंगे मेहकुम आईटी के चीफ सेक्रेटी जैश रंजन ने कहा है कि हिदराबाद में बैनलो खामी कार्पूरेशन का मरकज है नई इजादाद लेकर आया है इन्होंने शेहर के माधापूर में हिंडुस्तान के पहले सेंटर आफ एक्सिलेंस सौफ्टर टेकनोलोजी स्टी पी आई इमेज का इफ्तितान जान दिया इस मौकर पर जैश रंजन ने कहा कि शोबे में हुकुमत फरुख के लिए ताउन करेगी यह मरकज हर साल 30 हंकर के सहुलियात फराहम करेगा आएंदा पांच बरसों में 19 कलोड 68 लाक रुपे फराहम किये जाएंगे इस अद्ट बार ने जाएंगे स्टी आई ए इस दो इसन प्रद इस के धिए जाएंगे डेबलू पी आर जो आलमी आबद्या का जाहिजा लेती है साल 2019 में इनकेशाफ किया है कि आबादी के इतिवार से बरतानिया ने फ्रांस को पीछे छोड़ दिया है खुली मंडी की मईशत के तोर पर हिंदुस्तान ने तफसरा करते हुए कहा है कि बरतानिया की जेडिपी 2.83 ट्रिलियन डॉलर और फ्रांस की डीजिपी 2.7 ट्रिलियन डॉलर थी डेबलू पी आर का दावा है कि हिंदुस्तान ने इन दोनों ममालिक को पीछे छोड़ते हुए 2.94 ट्रिलियन का निशाना अबूल कर लिया है चिन में करोना वाइरस से हलाकतों की तेदाद 1800 से तजावज कर गई है सिर्फ एक दिन में ही होप यान में 39 हलाकते जहां वाइरस बहुत शदीद है इस तरह जुमला हलाकतों की तेदाद अब तक 1863 हो गई है जबके मज़ीद 1860 नए केसस दरियाफ्त किये गए है अब तक 10615 अफराद वाइरस से बाजियाब होकर वतन वापिस चले गए है महबूब नगर के रुकने पारलिमान सिरी निवास रिड़ी ने कहा है कि चीफ निस्टर के चंदर शेकर राउने मुल्की तरखी और फलाही बहबूत के जो मनसुबे वज़ा किये हैं इससे मुल्क भर में शोहरत हासिल हो रही है रुकने पारलिमंट ने जिले महबूब नगर के नवापेट का दोरा किया और अवामी मसाइल से वाफ़ियत हासिल की इन्होंने दोर दर्शन से खुसूसी बातचीत करते वे कहा कि तिलंगाना में मिशन भगरता, मिशन काकतिया, केसान इंशूरेस, 24 घंटे मुफ्त, बिजली के फराहमी, कल्याना लक्षमी, शादी मुबारक और ओल्ड एज पिंशन जैसी स्किमो खौमी सतह पर तसलीम किया के इस्तिमाल से अपनी फसलों को दूग ना कर सकते हैं. हकुमत किसानों की फलाव बहबूत के लिए जमीन के सर्वे कर रही है. उतेदारों का ख्याल है कि मुनासिब खुराग, बहतर खात के इस्तिमाल और कम सर्मायकारी से ज्यादा पैदावार हासिल हो सकती है. जिले के जिराई आफिसर रूपी को मरकज ने बताया कि वनपर्ती जिले के 14 जोन्स में ये हर एक 2851 किसानों की मट्टी के नमूने जमा किये गए हैं. जाँच के बाद कास्ट कारों के मताबिख जियो थर्मल टेस्स से खेर जरूरी खादों की लागत को कम करने को कहा जाएगा. करीमनकर जिले में बड़े पैमाने पर आराजियात के सर्वे का प्रोग्राम जारी है. जिले के 15 जोन्स में ये प्रोग्राम रूब हमल ला जा रहा है. इस प्रोग्राम को तजरिवाती तौर पर एक गाउँ फी जोनल के तौर पर चलाया जारा है. और केसानों की वहां तम आजनास दिये जाने हैं क्योंकि वो जानते हैं कि यहां खाद कितनी होना चाहिए केसानों को इस बात के खुशी है कि इस जर्वे के नतीजे में खाद और द्वाएं कम इस्तेमाल हो रही है हिंदुस्तानी क्रिकिट के अजीम खिलाडी सचिन टंडूलकर को लार्सन आवार्डस इस्पोर्ट्स दिया जा रहा है इन्हों है 2000 से 2020 तक मुल्क में ताउन के लिए कलीदी आवार्डस से नवाजा गया सचिन टंडूलकर 20 नामजद खिलाडियों में से एक है सचिन को ये अवार्ड बरलीन में मुनकिदा एक तक्रीब में दिया जाएगा नाज़री बिल्लिटिन के आखरी में दालते हैं लाइन पर एक और नज़र मुझे दीजिए अजासत आदाब हकुमत का सनथी सोबे के साथ मिलकर कायम करना लाजमी जुस जमशेद पूर सनथी कॉन्फरेंस से नाइब सदर जमुरिया वेंका एनाईडू का खिताब तिलंगाना हकुमत की जानिब से दानिश वरान इमलाक आवार्ड का एलान आईटी चीफ सेकरेटरी जैश रंजन का इनकेशाफ शेहरी तरखी से मुतालिख चीफ निस्टर की जेरे सदारत इजलास जारी शेहरी तरखी प्रोग्राम 24 मार्ट से 10 दिन तक जारी रखने का एलान और रियासत में बिजली की तलब में बड़े पैमाने पर इजाफा बरखी तलब को पूरा करने के एकदामाद जारी झाल प्रोग्राम करने पर दिन जारी